आज आपको मिलवाएंगे चार ऐसी नर्सों से जो रमजान में रोजे रखकर भी किस तरह से मरीजों की सेवा कर रही हैं और सिर्फ एक दिन नहीं पिछले 28 दिनों से लगातार रोजा रखे हुए हैं और हर संक्रमीत मरीजों को चाय, नाश्टा, दवाई के साथ उनके उक्स 28 घंटे पीपी किट पहनती हैं, अपनी सेवाएं देती हैं, रोजे के दोरान ना तो कुछ खाय जा सकता है और ना ही कुछ पिया, धीशन गर्मी में पीपी किट पहने रखना बड़ा चुनोती भरा काम है, लेकिन इन्होंने सेवा को ही अपना फर्ज बना लिया है, मन में करना समय पे पोछना, ओवर लेना, फिर जाकर पुरे पेशनों का बीपी पल्स, टेंपरेचर, आक्सीजन लेवल, सब का स्लेंडर ओटू चल रहा है या नहीं, किसको कितना स्लेंडर आक्सीजन देना है, यह सब पहले जाकर चेक करते हैं, फिर मेडिकेशन, इंजेक्शन वगेड़ा समे पे देना, फिर समय से में पेशन को उठाना बिठाना, किसने खाना नहीं खाया, नास्ता नहीं किया, यह सब भी हमको देखना पड़ता है। दोनों को निभाना जरूरी है फर्ज है रोजा हम पे इसलिए रखते हैं उसको हमेशा और पेशन का भी फर्ज समझकर ही हम लोग काम कर रहा है कोवेट वाट में रोजा रखते हुए अपनी ड्यूटी निभा रही नर्सों के जजबे को पूरा होस्पिटल स्टाफ सलाम करता है दोक्तर भी मानते हैं कि कर्मी के इस भीशन दोर में शरीर में पाने की कमी से डिहाइडरेशन हो सकता है लेकिन बावजूतिस के ये नर्स अपनी ड्यूटी पूरी इमानदारी और निष्ठा के साथ निभाती हैं यही वज़े हैं कि पूरा होस्पिटल स्टाफ इनके काम की सराहना कर रहा है हमारा जो कोवीड होस्पिटल है ए ब्लॉक में खंड़वा में इसमें हमारी चार नर्सेश हैं जो की रोजा भी रख रही हैं और अपने जो ड्यूटी हैं वो भी पूरी करतव्य निष्ठा और इमानदारी के साथ निभा रही हैं तो हम लोगों को काफी घर्व महसूस होता है कि हमारे पास ऐसे वरकर हैं जो अपने कारिये को पूरी निष्ठा और इमानदरी से कर रहे हैं, चार हमारी स्टाफ नर्सेज हैं, हीना, नर्गीस, रजिया और संबरीन जो की दिनबर रोजा भी रखती हैं, साथ ही जो हमारे भरती मरीज हैं, उनकी सेवा में भी कोई कोता ही नहीं बरती हैं, जैसे कि आ जैनने के बाद में जो पसीना निकलता है और विक्ती डिहाइडरेशन हो जाता है उसको, उसके बावजूद भी वो आठ गहंते पूरा मेहनत से काम कर रहे हैं, जो की काफी काभीले तारीफ हैं कोरोना काल में लोग कोरोना संक्रमितों से अपनी दूरी बना लेते हैं, उनके अपने भी उने छोड़ देते हैं, लेकिन ऐसे वक्त में ऐसे डॉक्टर और नर्सिंग स्टार्फ, इनके इलाज के साथ ही इनका पूरा खयाल भी रखते हैं, तो ऐसे में, सलाम है ऐसी नर्स